असलाम अलेकुम नाजरेन, मैं हूँ शाहिद फुरेशी और आज मैं आपके सामने आने का आहिम मखसर। अगर समाज में कोई अच्छा काम करता है तो यखिनन शाहिद फुरेशी ही नहीं हर कोई उसकी मदद करता है। अगर अच्छे काम के आड़ में अपना मफाद देख रहा है तो शाहिद फुरेशी सबसे पहले वाट्चप चैनल उसके खिलाफ रहे है। जैसा कि मैं आपको बता दू हमने भी देखा हैदराबाद यूद करेश सलमान और दूसरे बच्चे काफी अच्छा काम कर रहे थे हम भी यह सोच के हम भी उनको प्रमोट किये थे। लेगिन आइस्ता आइस्ता जैसा उनके सकेम सामने आ रहे हैं तो हमें आवाम के नाम सामने लाना उनके सकेम जलूर है। जैसा कि एक चार दिन पहले 60 दिन पहले हैदराबाद यूद करेश के वभी पोस्ट पर य्याश्मीन बेगम पेशेंट और उनके चार बच्चों के साथ एक वीडियो लोगों ने पोस्ट किया था जिसे देखकर हिंदुस्तानी नहीं सारी दुनिया से लोगों के आखों में आसू आ गए और अपने अपने तोर पर लोग उनको मदद करने लगे जैसा के यास्विन बेगम पेशन्ट के नाम पर उनके एक रिष् वाली है अकाउंट नमबर है मेरे पास SBA EDI Bazar ब्राइंच है और इस अकाउंट में चार दिन में हमारे भायों ने सारी दुनिया से तकरीब बन 45 लाक रुपे की इंदाद किये मेरे पास अकाउंट का स्टेटमेंट भी है ब्रूफ भी है और यास्मीन बेगम जो तुम भी ह सक्तर हजार रुपे जमा किये गए हैं जबके बिल ज्यादा हुआ था उससे ज्यादा जमा नहीं किये हैं एक दो दिन के बाद बिचारी यास्मीन बेगम की मौत वाखे हो गई यह तो अल्ला के हाथ में है मौत और आया हो गई हम यह नहीं कहेंगे कि बिल नहीं बरने से बरी गई जबके 45 लाक रुपे इस अकाउंट में जमा हो चुके हैं और यास्मीन बेगम की मौत वाखे होने से पहले सलमान जो हिदराबाद करेच के करता धरता है उनके परसनल अकाउंट में 15 लाक रुपे ट्रास्फर किये गए और एक साब है एहमद मुयोदिन राशित इनका भी अकाउंट नमबर HBA ब्रैंच इदी बजार का है उनके अकाउंट में 15 लाक रुपे ब्रैंच ट्रास्फर कि किये गए क्यों किये गए किसके बाद की जागे रहे किस वज़े से किये गए जबके पेशन के नाम पर पैसे आए तो पेशन के इलाज के लिए द्राफने में जमा कर दी चाहिए सतर हजार रुपे जमा किये गए इसे बाखी के पैसे गए का पंद्रा लाक इनकी अकाउंट में 30 लाग रुपे लोग ट्रास्फर कर लिए में पास अकॉंट का स्टेट में सलमान का अकॉंट अइमद नगर ब्रांच के नरा बैंक का अकॉंट नमबर उसमें 15 लाग मोहियो दिन राशित का अकॉंट डी बजार एजबी ब्राच उसमें 15 लाग टोटल डिपाजिट 25 अब इतना बड़ा ये अपने परसनल अकाउंटों में ट्रास्फर करने की वज़ा क्या है अबहत ही मैं समस्ता हूँ बहुत लोग एक बेताबी से इनतजार करें होंगे मेरे रिप्लाइ का और बहुत लोग मेरे सामने तो बहुत अच्छे रेते और फोन भी अच्छा करते माशाय ला सलाम वालेकुमसलाम बहुत अच्छी अच्छी बाते करते और दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो वही लोग पेशेंट्स के जो जिम्मेदार थे उल्लों को कॉल करकर डराने की कोशिश भी करते और हमारे खिलाब भटकाने की कोशिश भी करते तो ऐसे भी लोग है जो लोग आज HYC के हर वो कामों में इतनी जुस्तजू रखे हैं अगर तुम लोग की आउलादों में उनके future के बारे में तुमारे घर के बारे में अगर तुम लोग सोंचते तो तुम लोग आज ये आठने वाला new channel नहीं चलाते थे आज देखते हैं हम हर गली में हर गली में आप देखिए हर कोई बंद रूम में बैट के एक वीडियो बनाना अच्छा सिख लिए पेट छोड़के आदे बाला चले गए पुरी जिन्दगी गुजर गई मगर अपनी जबान से अपनी जबान से हमेशा टांग खिंचने की आदत नहीं जएंगी वो क्यों पूरे खोन में भरेवी है अपनी फितरत क्या है मालूम भरेवी है फितरत है खोन में भरेवा है क्या भरेवा है पुरी मकारी जूट इतनी गलीस मैं आप लोगों को मैं बता भी ने सकता इतनी गंदी सोच के है इतनी गंदी सोच के है कभी HYC को कॉल करें तुम लोगी हिमत भी कभी HYC को कॉल करो कभी पूछो के पंदरा लाग कांगे पूछो कभी पूछे नहीं पूछींगे क्या करींगे मालूम चोरों के जैसा पिछे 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 फिर के वहां पर जाके एकान डिटेस निकाल के तो तुम लोग क्या करींगे मालूम अप इसको कैसा पकड़ना है कैसी साजिश रचना है इसको कैसा बदनाम करना है हैच वाइसी को कैसा गिराना है इन चार बच्चियों को पाल पाल कर अपनी जिम्मेदारी निभा कर उसने अपनी जिन्दगी खुर्बान कर दी एक बंद रूम में एक बेबस मां तड़पते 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 चार बेटियों के सामें बेबसी के हालत में जब थी तो कौन सा मां का बेटा पह पाइदा होते मरते कई गरिबां कई गरिबां पाइदा होते मरते तो ये एक ऐसा मसला है जो हैदराबाद के अंदर कई ऐसे घर है कई ऐसे घर है जहां पर आज भी कई माएं और कई इनके वालिद परिशान हालत में हैं किसी की आउलाद परिशान है किसी का बाप परिशान है किसी की माँ परिशान है तो इतने घर है इतने घर है मैं आप लोगों को आगे बताऊंगा तो अभी मसला ये जो माँ का ये जो माँ जो जिन्दगी और मौत के बीच में लड़ रही थी तो जब कोई ने गया जब हैच वाई सी जाके वहाँ के तकलीफ से जब आप लोगों को वाज़े कराया वहाँ के हाला से वाज़े कराया और मैं खुद वो तकलीफ बरदाश नहीं कर सका और उनके खानदान की अगर आप लोग उनके अगर family की अगर कहानी सुनोंगे तो आप लोग के रोम्टे खड़े आते वह इसी कहानी है वह इसी कहानी है जब जाके मैं जिम्मेदार बना मैं कौन हो तो उनका जिम्मेदार बनने वाला पहली चीज सोचे कभी आप लोग मैं जब जिम्मेदारी उठाया तो तुम लोग का सवाल था आप क्यों जिम्मेदारी उठारे कोन है क्या उनका कोई जिम्मेदार है या नहीं है सवाल उठाये कभी उसके पर ने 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 वो ने उठाएंगे अपन क्या उठाएंगे क्या उठाएंगे पंदरा साल हुए तो डोलेके मोताच है लेके जाके गार देते लेके जाके गार देना बाख़ी है तो अबी भी तुम लोगों को अखल नहीं इतनी उम्मर गुजर गई के हैदराबाद में कैसे कैसे तकलिफा हैं उन वे पर द हम करींगे कुछ करींगे अपनी जवानी जो है ये चीजों में लगाइंगे वो ने गरींगे अपनी जवानी का लगाइंगे अपना बुड़ापा का लगाइंगे जब अल्ला करने का वक्त है तो टांक खिशने में लगाइंगे ऐसे हालतों में जब हैदराबाद रह रहा तो ये गरीबों के क्या होने वाला है यही होता इन्हें मर जाता इन्हें मर जाती उन्हें भाग जाता इन्हें भाग जाती तो ये हालत हैदराबाद के है 15 लाक मेरे 70 लाक हैदराबाद यू दिला है कितने 70 लाग उसके अंदर और 20 लाग मैं डाल के देता हूँ 20 लाग मैं डाल के देता हूँ तुम लोग पहले HYC से call करकर clarify करो clarify करो ये करो कि भई 15 लाग आपने क्यों डाल लिया क्या है आपके rights पूछे कभी ये नहीं 15 लाग रुपे की जो बात है न और एक जो 15 लाग की और एक जो बात है न ये लड़कियों के मुस्तखबिल के लिए फिक डिपॉजिट करने के लिए ये amount निकाला गया था और जो रखम थी उसके अंदर मैं नहीं चाहता था कि इनके कोई भी खान्दाने जो दूर दूर जो 15-15 साल हो गया जो 20-20 साल हो गया इनको छोड़कर उनको मालूम हो मैं नहीं चाहता था कि उनके ताया 12 साल के बाद काल करे मैं नहीं चाहता था मैं नहीं चाहता था जो इनका जो पीवट बाप है जो इनकी मां का जो जिम्मेदार है मौत का मैं नहीं चाहता था क्योंकि बाप को मालूम हो मैं नहीं चाहता था क्योंकि आज ये मालूम हुआ है तो ये मुनाफिकों की वज़े से ये मुनाफिक ये कुते की आउलाद ये सुवर की आउलाद इन लोगों ने ये धिंडोरा पीटा ये धिंडोरा पीट कर ऐसे लोगों को भी वता दिया कि इतना रखम आया है और ये रखम अब इनके आखां लाल हो चुके है इनके ताया बारा साल के बाद कॉल करते है बच्चियों को कि मैं बच्चियों को मैं अडॉप्ट करता हूँ क्यों भई आज पच्चास लाक रुपया बोलके अडॉप्ट करते मैं जो पंदरा लाक रुपय निकाला हूँ असरा बेगम के अंदर से और पंदरा लाक और एक जो निकाला हूँ वो फिक डिपॉजिट करने के लिए जो चार बच्चियां है उनके नाम के ओपर फिक डिपॉजिट करने के लिए मैं नहीं चाहता था कि यह यह एमांट है यह किसी को मालूम हो मैं नहीं चाहता था मैं तारीफ अपनी खुद की कर सकता था मैं कर सकता था कि मैं देखो मैं तीन दिन के अंदर इतने लाक हो रुपे दिला दिया मैं नहीं करना चाहता था मगर ऐसे मुनाफिख ऐसे कुटे की आउलाद सुवर की आउलाद ये लोग धब्बे हैं मुसल्मानों के नाम पे ये लोग धब्बे है मजाग बना दिया जिन्दगियों को और यतीम बच्चों की जो जिन्दगियों के साथ तुम लोग खेले हैं कल के दिन अगर ये रखम को लेका अगर यतीम बच्चों के साथ अगर कुछ होगा तो तुम लोग जिम्मेदार है जो लोग उठाए है आवाल एमांट के जो टोटल एमांट है अगर उसके ओपर तुम लोग जो आवाज उठाए है वो तुम लोग जिम्मेदार होंगे क्योंके मैं बच्चेों को अच्छी मुस्तक्बिल उनकी अच्छी पढ़ाई उनकी अच्छा एजुके जो है उनकी अच्छे शादिया उनका अच्छा घर उनका अच्छी जिन्दगी देने का जो मैं वादा करा इतना रोया इतनी तकलिफ हुई जब मैं उठाया तो फंद्रा लाक रुपे डाल कह रहे हैं पंद्रा लाक नहीं पंद्रा क्रोड उपे खर्चा करता हूँ पंद्रा लाक नहीं पंद्रा क्रोड उपे खर्चा करता हूँ और ऐसा सलमान ऐसे कई लाक रुपे खर्चा कर दिया कई लाक रुपे खर्चा कर दिया मगर तुम लोग आज एक लाक रुपे अगर कोई और्गनेजेशन चैलेंज कर रहा हूँ challenge कर रहा हूँ कोई एक दिन के अंदर एक लाग रुपे जमा करके बताओ गरीब की आवास दूर दूर तक पहुंचाओ कोई यां organization पहुंचाओ मेरे भाई पहुंचाओ अगर तुम लोग के अंदर उत्ती ताखत है अगर उत्ती हिम्मत है तो गरीबों करके बताओ बताओ HYC छोड़ दीगा काम बताओ एक दिन के अंदर अगर तुम लोग एक लाग रुपे अगर किसी से मंगा के बताओ donation कराओ किसी से मैं मान लूगा क्या हूँ नहीं करींगे तुम लोगा चोरा है पूरे चोरा जो आज आवाज उठा रहे ये पूरे चोरा है और ये लोग जब मस्जित उठी कोई आवाज ने उठाया बंद रूमें वट के आज HYC के ओपर वीडियो बना रहे आज HYC इतना इन लोग को इतनी तकलीफ हो रही अरे HYC हमेशा अच्छे दिल से सच्छे दिल से काम करा हमेशा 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 इन लोग अरे अरे बंद बंद अरे प्राइ अरे प्राइ झाल झाल